And guys, Pepe coin की पॉपुलैरिटी अब दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पॉपुलैरिटी के मामले में Pepe coin Shiba Inu coin को भी पीछे छोड़ता दिखाई दे रहा है। साथ ही में यहाँ पर रिसेंटली हमें 22% का सर्ज भी इसके प्राइस में अब देखने को मिल चुका है। इसी के साथ में यहाँ पर करंट अपडेट की जहाँ तक बात की जाए तो पेपे के प्राइस में हमें सर्ज यहाँ पर इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि डेवलपर्स ने ऑलमोस्ट 400 बिलियन पेपे डिपॉजिट कर दिए है बाइनेंस के अंदर और ये अब तक की सबसे बड़ी अपडेट है। अब इससे रिलेटेड काफी सारी एक्सपेक्टेशंस इन्वेस्टर्स की बढ़ चुकी है और यहाँ पर एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि Pepe coin 2025 के बुल रन में हमें लगभग 15 रुपीस तक भी जाता दिखाई दे सकता है। तो इन सारे Price Predictions के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले हैं, तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। इसी के साथ में crypto से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ ही में यहाँ पर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि इस ग्रुप पर हम आपको प्रीमियम सिग्नल्स आप फ्री में प्रोवाइड कर रहे हैं। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाके ज्वाइन जरूर करना। हेलो दोस्तों, welcome to the crypto byte. और आज हम लोग बात करने वाले हैं pepe meme token के बारे में, जो आज के समय में लगभग 4 जीरोस के साथ 8 की सीरीज पर चल रहा है। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं 24 आवर्स के अंदर हमें इसके प्राइस में ऑलमोस्ट 4% का डाउनफॉल देखने को मिला, लेकिन ओवरऑल जहाँ तक एक महीने की बात की जाए तो ये कॉइन 55% की बुलिश रैली अपने प्राइस में दिखाता नजर आया है। इसी के साथ में यहाँ पर पॉपुलैरिटी के मामले में भी ये काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे रहा है, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है मार्केट के अंदर। सोशल मीडिया एंगेजमेंट की जहाँ तक बात की जाए तो यहाँ पर इसी वजह से इसके जो मार्केट सेंटिमेंट्स है वो यहाँ पर हमें पॉजिटिव होते दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पर लास्ट वीक की जहाँ तक बात की जाए तो 62% का इंक्रीमेंट हमें सोशल डोमिनेंस के अंदर पेपे के देखने को मिला है। इसी के साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं 418 billion Pepe tokens are about to be transfer from the team wallet. These tokens are being sent to Binance Earn and will be rewarded to Binance users through various campaigns over the upcoming months that we are excited to share with you. यानी कि बाइनेंस के अंदर जो पेपे के होल्डर्स है, जो पेपे के इन्वेस्टर्स है, उनके लिए रिवॉर्ड्स के तौर पर यहाँ पर 418 बिलियन डॉलर्स के पेपे टोकन्स दिए जाएंगे यूजर्स को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर्स पेपे में इन्वेस्ट करना शुरू कर दें। तो यहाँ पर इस तरह का हमें एक बड़ा ट्रांसफर देखने को मिला है और यहाँ पर इसी एक अपडेट ने, इसी एक न्यूज़ ने पेपे के इन्वेस्टर्स को फिर से अट्रैक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर ये कॉइन ट्रस्ट तो गेन नहीं कर पाया है, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि ये कॉइन इन्वेस्टर्स को और भी ज़्यादा अच्छी तरीके से अट्रैक्ट करने में सक्सेसफुल हो जाएगा। अब यहाँ पर बात आती है कि क्या ये कॉइन रेलेवेंट है, क्या हमें इस कॉइन में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो बेशक अगर आप ऐसा अपने पास पैसा रखे हुए हैं जो आपको अगर गवा भी दिया जाए, अगर वेस्ट भी हो जाए तो भी फर्क नहीं पड़ेगा, तो आप इस कॉइन में इन्वेस्ट कर सकते हैं। हालांकि ऐसे पैसे को इन्वेस्ट करना जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आज के समय में काफ़ी ज़्यादा वैल्यू रखता है, तो उस हिसाब से ये कॉइन आपके लिए एक गुड इन्वेस्टमेंट नहीं बन सकता है, क्योंकि यहाँ पर इस कॉइन में रिस्क काफ़ी ज़्यादा है। बहुत ही ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि ये कॉइन कितने भी ऊपर या कितने भी नीचे जा सकता है। इसीलिए यहाँ पर जो मैक्सिमम प्रेडिक्शन इस कॉइन से रिलेटेड लगाए जा रहे हैं वो 15 रुपीज के आसपास लगाए जा रहे हैं। वहीं पर अगर हम बात करें मिनिमम प्रेडिक्शंस की तो यहाँ पर इन्वेस्टर्स और एक्सपर्ट्स की दो राय है, क्योंकि यहाँ पर बुलिश सेंटिमेंट्स हमें देखने को मिल रहा है। एक्सपेक्टेड है कि ये कॉइन हमें 1 रुपए भी पार होता दिखाई देगा और उसके बाद 15 रुपए तक भी पहुंचता दिखाई दे सकता है।
वहीं पर जहां तक बात की जाए डंप होने की, तो कई सारे ऐसे कॉइन्स हैं, आपने देखा होगा LUC coin, Terra coin, ऐसे काफी सारे कॉइन्स हैं। और meme coins की भी अगर हम बात करें तो बहुत सारे ऐसे कॉइन्स हैं जो डंप होते दिखाई दिए हैं और वो डंप होकर इतने नीचे जा चुके हैं कि अपने ऑल टाइम लो को छूकर भी काफी ज्यादा डंप हो चुके हैं। तो pepe coin उन कॉइन्स में आता है जो इस तरह का रिस्क अपने पास, अगर हम कंपेयर करें Shiba Inu coin से, तो शिबा इनु ने अपने यूज केस को, अपने फंडामेंटल्स को अच्छी तरह से क्रिएट करके रखा है। ब्लॉकचेन को ला दिया गया, एक्सचेंज को ला दिया गया, मेटावर्स में एंट्री कर ली, फिर अपना यहाँ पर खुद का वॉलेट लॉन्च कर दिया, गेम को लॉन्च कर दिया, ऐसी कई सारी चीज़ें की जिसके कारण इन्वेस्टर्स ने शिबा इनु के ऊपर ट्रस्ट बिल्ड किया है। यहाँ पर इन्वेस्टर्स को अभी भरोसा है शिबा इनु कॉइन पर कि यहाँ पर ये कंपनी धोखा देकर भागेगी बिल्कुल भी नहीं। वहीं पर pepe coin ने अपने इन्वेस्टर्स का इस तरह से भरोसा नहीं जीता है, क्योंकि कोई भी अपडेट हमें देखने को नहीं मिलती है। हालांकि बर्निंग से रिलेटेड एक अपडेट हमें देखने को मिली थी रिसेंटली, लेकिन उसके अलावा कोई भी बड़ी अपडेट यहाँ पर इसके यूज केस में अभी तक हमें देखने को नहीं मिली है। बाइनेंस ने जैसे ही इस कॉइन को लिस्ट किया, काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स चौंक गए कि pepe coin को कैसे लिस्ट कर लिया गया। लेकिन कई सारे इन्वेस्टर्स और एक्सपर्ट का ये मानना है कि काफ़ी सारा फंड यहाँ पर ट्रांसफ़र किया गया है बाइनेंस को pepe coin को लिस्ट करने के लिए। तो यहाँ पर इस तरह के meme token का एकदम से बाइनेंस पर लिस्ट होना बहुत ही ज़्यादा रिस्की है, क्योंकि यहाँ पर बाइनेंस के अलावा कोई भी बड़ा एक्सचेंज इस कॉइन को अभी तक लिस्ट नहीं कर पाया है। दूसरी तरफ यहाँ पर अगर हम बात करें प्राइस प्रेडिक्शंस की, तो इस कॉइन से रिलेटेड 2025 के लिए मैक्सिमम Price Prediction लगभग 0.0001 रुपीज़ के लगाए जा रहे हैं। वहीं पर अगर हम बात करें यहाँ पर 2030 की, तो एक्सपेक्टेड है कि 2030 तक ये कॉइन हमें दो जीरोस को किल करता दिखाई देने वाला है, जहाँ पर ये कॉइन 0.001 रुपीज़ के मार्क तक हमें पहुंचता दिखाई देगा, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से। वहीं पर एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि क्योंकि ये कॉइन बुलिश रैलीज के अंदर बहुत ही बढ़िया तरीके से परफॉर्मेंस दिखाता है, इसी वजह से एक्सपेक्टेड है कि यहाँ पर pepe coin की पॉपुलैरिटी के कारण, कम्युनिटी के कारण ये कॉइन काफ़ी अच्छा सर्ज फोमो के कारण अपने प्राइस में दिखा सकता है। और फोमो पर काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स और वेल्स भरोसा नहीं करते हैं, इसलिए शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स ही इसमें फंसने वाले हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की अपडेट pepe coin से रिलेटेड। होप आपको मेरे इस वीडियो ने पेपे से रिलेटेड करंटली सारी इन्फॉर्मेशन दी होगी। अगर दी है तो आप इस वीडियो को Like कर सकते हैं, हमारे चैनल the crypto bite को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। साथ ही में यहाँ पर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इस ग्रुप पर हम आपको प्रीमियम सिग्नल्स अब फ्री में प्रोवाइड कर रहे हैं। साथ ही में यहाँ पर आपको crypto से रिलेटेड सारी अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाके ज्वाइन ज़रूर करना। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे crypto की नई अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।